Good morning dear students. अभी तक हम लोगों ने चार्ज पढ़ा था, फिर इसके बाद कूलम्ब्स लॉ पढ़ा, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या देखा था कि जब कोई चार्ज होता है तो उसके चारों तरफ हम लोग कोई ना कोई इलेक्ट्रिकल इफ़ेक्ट्स देखते हैं, ठीक है। तो इन इलेक्ट्रिकल इफ़ेक्ट्स को ऑब्जर्व करने के लिए हम लोगों ने वैद्युत बल रेखाओं की परिकल्पना की कि ऐसा माना गया कि ये जो चार्जेस होते हैं, ये जो आवेश होते हैं, उनसे कोई ना कोई बल रेखाएँ निकलती हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो आज हम वैद्युत बल रेखाओं के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो जो वैद्युत बल रेखाएँ होती हैं वो एक तरीके से क्या होती है, काल्पनिक वक्र होती हैं। क्या होती हैं? काल्पनिक वक्र। तो अब अगर हम इस काल्पनिक वक्र की बात करें, इसमें दूसरी बात ये होती है कि अगर सपोज़ करो ये मैंने यहाँ पे दिखाया है कि आप फिगर देख रहे होगे ए बी सी डी, अभी मैं हर एक फिगर पे डिस्कस करूँगा। देखिए ये फिगर सी में देखिए, अगर मैंने यहाँ पे एक पॉइंट लिया और यहाँ पे मैंने एक टेंजेंट ड्रॉ की, ठीक है, इस वैद्युत बल रेखाओं पे अगर मैंने टेंजेंट ड्रॉ की, मैंने स्पर्श रेखा खींची, तो वो क्या बताएगा, इस बिंदु पे वैद्युत क्षेत्र की दिशा, ठीक है। किसी भी पॉइंट, किसी भी वैद्युत बल रेखाओं पे अगर आप किसी भी बिंदु पे आप टेंजेंट, जैसे यहाँ पे मैंने टेंजेंट, मैंने स्पर्श रेखा खींची, तो वो क्या बताएगा, वैद्युत क्षेत्र की दिशा, ठीक है। और अगर हमने क्या किया कि किसी भी पॉइंट पे, किसी भी पॉइंट पे हमने क्या किया, वैद्युत बल रेखा का अगर हमने क्या कहते हैं क्षेत्रफल बनाया, ठीक है, जैसे ये एक पॉइंट है, यहाँ पे अगर हमने एक क्षेत्रफल का कंसीडरेशन किया तो ये जो क्षेत्रफल से जितनी भी बल रेखाएं निकलेंगी, ठीक है, इस क्षेत्रफल से जितनी भी बल रेखाएं निकलेंगी वो क्या बताएगा, उसके वैद्युत क्षेत्र का परिमाण, ठीक है। तो वैद्युत बल रेखाएं पहली चीज़ तो ये एक सदिश राशियाँ होती हैं, सदिश होता है, इसमें दिशा भी होती है, परिमाण भी होता है, ठीक है। इसके बाद इनके कुछ बेसिक्स प्रॉपर्टीज़ होती हैं, तो इनकी कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज़ को हम लोग डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले तो हमारे पास क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज। तो जो पॉजिटिव चार्ज होता है उससे हमेशा वैद्युत बल रेखाएं क्या होती हैं, देखिए बाहर की तरफ, देख रहे हैं फिगर ए में, देखिए ध्यान से, इसमें जो वैद्युत बल रेखाएं वो क्या निकल रही हैं, बाहर की तरफ, देखिए, ठीक है। लेकिन जो नेगेटिव चार्ज है इससे क्या हो रहा है, वैद्युत बल रेखाएं क्या हो रही है, अंदर की तरफ आ रही है। प्लस चार्ज से क्या हो रही है, बाहर की तरफ, और नेगेटिव चार्ज से क्या हो रही है, वैद्युत बल रेखाएं क्या हो रही हैं, अंदर की तरफ आ रही हैं। तो ये पॉइंट हमेशा ध्यान रखिएगा डियर स्टूडेंट्स, ये पॉइंट्स आगे न्यूमेरिकल में बहुत काम आने वाले हैं, ठीक है।
दूसरी बात इसमें इंपॉर्टेंट बात क्या हो गई, ये जो वैद्युत बल रेखाएं आप देख रहे होगे ये क्या है, इस चार्ज से परपेंडिकुलर आउटवर्ड डायरेक्शन में निकल रही है, माने लंबवत पृष्ठ से बाहर निकल रही है। जैसे पॉजिटिव चार्ज है, इससे देखो लंबवत बाहर निकल रही है। नेगेटिव चार्ज है, इससे भी क्या हो रहा है, इस आवेश से लंबवत क्या हो रहा है, अंदर की तरफ ये वैद्युत बल रेखाएं एंटर कर रही हैं। ठीक है, तो क्या पॉइंट हो गया, धन रेखाओं से लंबवत बाहर की तरफ तथा ऋण आवेश में क्या होगा, लंबवत अंदर की तरफ वैद्युत बल रेखाएं निकलती हैं या आती हैं। ठीक है, धन आवेश में बाहर की तरफ निकलेंगी और ऋण आवेश में अंदर की तरफ आएंगी। ठीक है, अब हम लोग फिगर सी की बात करें तो इस फिगर सी में देखिए जो मेरी वैद्युत बल रेखाएं हैं, ठीक है, अगर हम यहाँ पे बात करेंगे और यहाँ पे अगर हमने एक एकांक क्षेत्रफल की बात की तो यहाँ पे एकांक क्षेत्रफल में जो वैद्युत बल रेखाओं की संख्या क्या होगी, कम। और जैसे जैसे हम आवेश के पास जाते जाएंगे और यहाँ के एकांक क्षेत्रफल माने यूनिट एरिया की बात करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे हमारी बल रेखाओं की संख्या क्या होती जा रही है, बहुत ज़्यादा होती जा रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आवेश से दूर जाने पर वैद्युत बल रेखाओं या वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान क्या होता है, घटता है, तथा वैद्युत आवेश के पास वैद्युत क्षेत्र का मान अधिकतम होता है। ठीक है, मतलब जैसे जैसे हम इनसे दूर जाते जाएंगे वैद्युत बल रेखाएं क्या हो रही हैं, संख्या में कमी आ रही है। देखिए एकांक क्षेत्रफल में क्या होगा, यहाँ का अगर हम इस पॉइंट पे हम बात करेंगे यहाँ के एकांक क्षेत्रफल में क्या होगा, वैद्युत बल रेखाएं कम है, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, उसी क्षेत्रफल में क्या होगा, वैद्युत बल रेखाओं की संख्या ज़्यादा होगी। तो यहाँ पे इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज़्यादा होगी और यहाँ पे क्या होगा, कम होगा। दूसरी बात क्या हो गई कि यहाँ पे आप देख रहे हो धन आवेश से क्या हो रहा है, वैद्युत बल रेखाएं निकल रही हैं और नेगेटिव चार्ज पे क्या हो रही है, खत्म हो रही है। ठीक है, ये बात आगे क्लियर है। इसके बाद देखिए इसमें दूसरा पॉइंट है कि इसमें वैद्युत बल रेखाएं कभी भी एक दूसरे को प्रदर्शित काटती नहीं है। ठीक है, क्या बोला मैंने, वैद्युत बल रेखाएं कभी भी एक दूसरे को काटती नहीं है। कैसे, देखिए देखिए मैंने कहा था कि दो वैद्युत बल रेखाएं कभी भी एक दूसरे को परस्पर नहीं काटती। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आता है कि सिद्ध कीजिए कि वैद्युत बल रेखाएं कभी भी एक दूसरे को परस्पर नहीं काटती। अब देखिए मैंने क्या किया कि एक बिंदु P लिया है, ठीक है। अब इस P बिंदु पे मैंने माना कि वैद्युत बल रेखाएं क्या हो रही है, एक दूसरे को काट रही हैं। हमने क्या किया, उल्टा माना, ठीक है। तो क्या माना कि वैद्युत बल रेखाएं क्या होती हैं, एक दूसरे को काटती हैं। अगर एक दूसरे को काटेंगी तो मैंने क्या किया, बिंदु P पे एक E1 हो गया और एक क्या हो गया, E2, ठीक है।
अब अगर हमें इस E1 पे वैद्युत क्षेत्र की दिशा बतानी होगी तो वो क्या होगी, इस पे, इस बिंदु P पे स्पर्श रेखा, ठीक है। तो अगर हम इस बिंदु P से स्पर्श रेखा खींचेंगे तो वो कुछ इस दिशा में जाएगा, ठीक है, किस दिशा में जाएगा, इस दिशा में। और ठीक E2 के लिए अगर हम बिंदु P से स्पर्श रेखा खींचेंगे तो वो किस दिशा में जाएगा, इस दिशा में, ठीक है, किस दिशा में जाएगा, इस दिशा में। तो आपने देखा कि बिंदु P पे E1 के लिए वैद्युत क्षेत्र की दिशा इधर जा रही है और E2 के लिए वैद्युत क्षेत्र की दिशा इधर जा रही है, ठीक है। तो इसका मतलब बिंदु P पे वैद्युत क्षेत्र की दो दिशाएं हो गई। तो क्या ऐसा हो सकता है कि एक ही बिंदु पे वैद्युत क्षेत्र की दो दिशाएं हों? नहीं। तो इसका मतलब जो हमने माना, हमने क्या माना था कि बिंदु P पे वैद्युत बल रेखाएं क्या हो रही, काट रही, तो जो हमने माना है वो गलत है। क्यों? क्योंकि बिंदु P पे वैद्युत क्षेत्र की दो दिशाएं आ रही हैं, ठीक है। तो इससे ये सिद्ध होता है कि वैद्युत बल रेखाएं कभी भी एक दूसरे को परस्पर नहीं काटती। अब देखिए फिगर ए आ गया समझ में, बी आ गया, सी हो गया हमारा, सी पे डिस्कशन हो गया। डी पे देखिए, डी पे क्या है कि एक सरफेस लिया है हमने, इस पे क्या है, पॉजिटिव चार्ज इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है, है ना। देखो सब धन आवेश क्या है, समान रूप से वितरित है, और जो मेरा दूसरा सरफेस है इस पे क्या है, ऋण आवेश क्या है, समान रूप से वितरित है। तो एक तरीके से ये समविभव पृष्ठ हो गया। समविभव पृष्ठ मैंने इस पे विभव समान है और नीचे वाले पृष्ठ पे भी विभव समान है। अब क्या होगा, धन आवेश से क्या होगा, वैद्युत बल रेखाएं निकलेंगी और वो कहाँ पे जाएंगी, ऋण आवेश की तरफ। फिर देखिए यहाँ से क्या हुआ, धन आवेश से निकल के ऋण आवेश की तरफ जाएगी और दिशा क्या होगी, वैद्युत क्षेत्र की दिशा क्या होगी, वैद्युत बल रेखाओं की दिशा क्या होगी, धन आवेश से ऋण आवेश की दिशा में। और ये क्या होंगी, परपेंडिकुलर, ये क्या होंगी, लंबवत, ठीक है। तो ये क्या है आपकी वैद्युत बल रेखाओं की प्रॉपर्टीज। इसको बहुत ही ध्यान से रिवाइज करिएगा। इन पे बेस, ये जो छोटी छोटी प्रॉपर्टीज है इनके बेस न्यूमेरिकल आते हैं, इनके न्यूमेरिकल हम लोग करेंगे, ठीक है। Thank you very much. I hope you are getting very much. If you have any problem then you can ask me in my comment box. Okay, bye bye and take care.